ओम शांति। आज श्रेष्ठ भाग्यवान आत्माओं के लिए प्रभु मिलन का सुनहरा दिन पुनः आ गया है। यूँ तो रोज अमृत वेले भी और जब चाहे तब भी हम अपने परम सदगुरु, परम प्रियतम खुदा दोस्त से रूहानी मिलन मना ही सकते हैं, परंतु आज विशेष बाप दादा का वरदानी दिवस है। दोनों हम पर राजी होकर वरदानों की वर्षा करेंगे। आज के दिन के महत्व को सभी को बहुत अच्छी तरह समझ लेना है। केवल कहने की बात नहीं, आज सचमुच बाबा बार बार हमारे पास हमसे मिलने के लिए आएंगे। जब भी हम उनको बुलाएंगे वो उपस्थित हो जाएंगे, देर नहीं लगेगी। तो इस मिलन को मनाने के लिए वैसे तो पहले से ही अंतर्मुखी या मौन का अभ्यास होना चाहिए, लेकिन आज सवेरे से ही बाबा से बहुत मीठी मीठी प्यार भरी रूह रिहान करते रहें। कितना सुंदर मिलन हुआ आत्मा और परमात्मा का। कैसे आकर आपने हमारा श्रेष्ठ भाग्य जगाया, हमें अपनी गोद का बच्चा बनाया। हम कितनी दूर थे आपसे, आप हमारे कितने समीप आ गए। जो आपने दिल से आकर हमें कहा बच्चे तुम मेरे हो, और हमें गले से लगा लिया। हमारा खोया हुआ राज हमें वापस दिलाने के लिए आप हमारे पास आ गए, हमें बल देने लगे। इस तरह सवेरे से ही बहुत प्यार भरी बातें बाबा से करते हुए हम उसके प्यार में मग्न हो जाएं। इसे बाबा के तो हम समीप पहुंचते ही हैं, पर बुद्धि और मन पूरी तरह एकाग्र हो जाते हैं। फिर हम बाबा से योग लगाएंगे सवेरे ही, बहुत अच्छा। आज अमृत वेले को पूरी तरह एंजॉय करना है। उठते ही बाबा के पास जाकर बैठ जाएंगे, परमधाम में भी और सूक्ष्म वतन में भी, जहां भोला भंडारी अपने सर्व खजाने खोलकर हमें वरदान देने के लिए, हमें सर्व खजाने प्रदान करने के लिए बैठता है, हमारा आह्वान करता है। सूक्ष्म वतन में पहुंचेंगे, परमधाम में पहुंचेंगे और फिर बाप दादा का आह्वान करेंगे। ये अनुभव सभी को बहुत अच्छा होता ही है। दोनों का आह्वान करेंगे और फील करेंगे दोनों हमारे पास आ गए। सिर पर हाथ रख दिया।
बस दुआएँ दे रहे हैं, वरदान दे रहे हैं। फिर हम इस देह को छोड़कर बाबा के पास चलेंगे सूक्ष्म वतन में, बाबा से दृष्टि लेंगे और सारे संसार को दृष्टि देंगे पूर्वज बनकर, पूर्वज के स्वमान में स्थित होकर। बहुत सुंदर सवेरे के समय को हम व्यतीत करेंगे और फिर हम संकल्प करेंगे कि आज का दिन वरदानी दिवस है, आज का दिन हमारे जीवन के परिवर्तन का दिन है। आज हम जो दृढ़ संकल्प करेंगे बाबा की मदद से वो पूर्ण होगा। आज के दिन जो परिवर्तन हम स्वयं में लाना चाहेंगे वो सहज आ जाएगा। इस श्रेष्ठ अवसर का लाभ उठाते हुए सभी बाबा से सुंदर दृढ़ प्रतिज्ञा कर लें, संकल्प कर लें, अपने किसी विशेष संस्कार को चेंज करने का व्रत ले लें तो आज बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। तो आज के दिन सारा ही दिन हम प्रभु मिलन में व्यतीत करेंगे। मौन रख लेना बहुत अच्छा होगा, नहीं तो अंतर्मुखी तो हो ही जाएं, कम से कम बोलें और बाबा का बार बार आह्वान करें, कभी बाबा के पास जाएं, कभी उसे अपने पास बुलाएं और संकल्प कर लें कि आज जो भी हमें करने के लिए आप कहेंगे, शाम को मुरली चलेगी, वो हम अवश्य कर लेंगे। मुरली से एक या दो धारणाएं हमारे जीवन के लिए सदा ही समा जाएंगी जीवन में। इसका हम बहुत अच्छा व्रत लेंगे। तो आइए आज के दिन को प्रभु मिलन में आनंदों में व्यतीत करें और एक कदम और हम बाबा के समीप पहुंच जाएं। ओम शांति।